गुजरात की राजनीति की बात हो और हर अगर हम लोग हार्दिक पटेल के बारे में बात ना करें, ये संभव भी नहीं है। आप देखिए, एक छोटी ही कम उम्र ही उम्र में एक बड़ा नाम कमाया है और बड़ी सफलताएं हासिल की हुई हैं। आपने देखा होगा जब गुजरात की विधानसभा चुनाव हुए थे तो इन्होंने काफ़ी अच्छी मेहनत भी की और काफ़ी अच्छी टक्कर भी दी थी बीजेपी को। हार्दिक पटेल की बात कर रहे हैं तो आज हम लोग हार्दिक पटेल के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और एक बहुत छोटी ही उम्र में आप देखिए काफ़ी बुलंदियों पर पहुंच चुके हैं। आपकी स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहे होंगे हार्दिक पटेल साहब, और आप देखेंगे पाटीदार परिवार से आते हैं, पाटीदार समूह से आते हैं और इसलिए भी गुजरात की राजनीति में इनका काफ़ी महत्व बढ़ जाता है। और आप देखिए कि हर पार्टी इन्हें लेने के लिए बेताब रहती है। आप लोग गुजरात देखें तो इसकी राजधानी गांधीनगर है और ऐसे हुए लगे हुए राज्य आप देखें तो आपका राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया और महाराष्ट्र हो गया। और यहाँ आप देखेंगे तो आपको पाकिस्तान देखने को मिलेगा, तो पाकिस्तान से भी इसकी सीमा लगती है। और एक बात, यहाँ विधानसभा में आपको एक सौ बयासी सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में छब्बीस सीटें हैं। और जो आपके मोदी साहब हैं ना, जो अमित शाह साहब हैं ना, ये भी आपके गुजरात से ही आते हैं। कहाँ से आते हैं? गुजरात से ही आते हैं। हार्दिक पटेल की कुछ पिक्चर्स आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये हैं कौन है? हार्दिक पटेल। और गांधी, राहुल गांधी का काफ़ी करीबी माना जाता है ना, क्या माना जाता है? करीबी माना जाता है। अगर हम लोग हार्दिक पटेल के जन्म की बात करें तो 20 जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे को चन्दन नगरी गुजरात में इनका जन्म होता है और इनका पालन पोषण गुजरात से ही हुआ है। हार्दिक पटेल का जन्म एक पाटीदार परिवार में हुआ था और उनके पिता का नाम भरत पटेल, जो भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के पूर्व कार्यकर्ता और एक बिजनेसमैन है, और माता का नाम उषा पटेल, जो गृहिणी है। हार्दिक पटेल की एक बहन भी है और जिनका नाम मोनिका पटेल है। क्या है? मोनिका पटेल है। और आप देखिए कि बीजेपी से निकले हुए हैं एक तरह से आपके ये भारतीय जनता पार्टी से ये संबंध रहा है इनके पिताजी का, तो ये भी जरूर याद रखिए। अगर हम लोग हार्दिक पटेल की शिक्षा की बात करें तो इन्होंने स्कूली पढ़ाई दिव्य ज्योति हाई स्कूल विरम गांव गांव से पूरी की। आगे Shri Sahajanand arts and commerce college Ahmedabad से इन्होंने बीकॉम की डिग्री हासिल की। और आप देखें कॉलेज लाइफ से ही ये काफ़ी राजनीति में सक्रिय हो गए। और हार्दिक पटेल साल 2012 में गुजरात की स्थानीय समूह सरदार पटेल में शामिल हो गए और जिसके बाद उनके बेहतरीन कार्यों को देखते हुए उन्हें सरदार पटेल पार्टी का अध्यक्ष बना दिया गया। लेकिन पार्टी के नेता लालाजी पटेल के साथ कुछ अनब हो जाने के बाद वजह से उन्हें पार्टी को छोड़ना पड़ा।
और उसके बाद आगे देखेंगे साल 2015 में पाटीदार अनामत आंदोलन की समिति का गठन होता है और उसी वर्ष उनकी बहन मोनिका पटेल राज्य सरकार की स्कॉलरशिप पाने में असफल रह जाते हैं। और दूसरी तरफ मोनिका पटेल की एक दोस्त को काफ़ी कम नंबर होने के बावजूद भी स्कॉलरशिप मिल जाती है। और इन सब में भेदभाव को हार्दिक पटेल को देखा नहीं गया और वो इसी को मुद्दा बनाकर सरकार को घेरने की कोशिश में लग जाते हैं। और जिसके बाद वो पाटीदारों को भी पिछड़ा वर्ग ओबीसी की तरह आरक्षण देने की मांग करने लगते हैं। और इस आरक्षण का मुद्दा देखते देखते पूरे गुजरात में तेजी के साथ फैल जाता है। और आप देखिए कि अभी भी हमारे देश में कई राज्यों में कई जातियां आरक्षण को लेकर आप देखते हैं कि आंदोलन कर रही हैं और इससे पहले करती रही हैं। समझ रहे हैं आप लोग? आपने देखा है सामान्य जनरल कैटेगरी के लोगों को भी 10% आरक्षण मिला है, तो इसका कारण इन्हों की इन्हों, इन्होंने बहुत पहले से ही मांग करते रहे। आगे उसी साल 2015 में पाटीदार अनामत आंदोलन समिति की शुरुआत होती है और वो आरक्षण को लेकर पूरे गुजरात में रैलियां करने लग जाते हैं हार्दिक पटेल। और देखते देखते पूरे गुजरात में पाटीदार लोगों का सैलाब खड़ा हो जाता है और हर तरफ पाटीदार लोगों ने जुलूस निकालना शुरू कर देता है और खासकर अहमदाबाद जैसे फेमस सिटी को पूरी तरह से जाम कर दिया जाता है। लोगों को घर से बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है और इसको देखते हुए राज्य सरकार को एक्शन लेना पड़ा और राज्य सरकार को भारतीय सेना की मदद से पूरे शहर में कर्फ्यू लगाना पड़ा और इस हादसे की हादसे की वजह से हार्दिक पटेल को जेल भी जाना पड़ता है। और आप सभी जानते हैं कि हमारे देश की परंपरा कह लीजिए कि जब तक आप लोग संघर्ष नहीं करते हैं, जब तक आप लोग जेल नहीं जाते हैं, तब तक आप बड़े नेता नहीं बन पाते हैं। तो इनके साथ भी वैसा ही संघर्ष रहा, इन्हें भी जेल की हवा खानी पड़ी। पाटीदार आंदोलन समिति के नेता हार्दिक पटेल ने किसानों की कर्ज माफी का हो, पाटीदार आरक्षण का हो, राजद्रोह के मामले में जेल में बंद अपने एक साथी अल्पेश कथीरिया की रिहाई की मांग को लेकर 25 अगस्त से चल रहे उनके आमरण अनशन को 19वें दिन, ये आप देखेंगे 12 सितंबर 2018 को समाप्त कर दिया। हार्दिक पटेल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्य बन चुके हैं और आप देखिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए हार्दिक पटेल 12 मार्च 2019 को कांग्रेस के सदस्य बनते हैं और जिसके बाद महज 16 महीनों में ही उन्होंने पार्टी के प्राथमिक सदस्य से लेकर कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष का सफर तय कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? सफर तय कर लेते हैं। अगर हम लोग, आपके मन में यह भी सवाल आता होगा कि पटेल नवनिर्माण सेना का गठन किस लिए हुआ था और इससे जुड़ा हुआ विवाद क्या है, ये भी काफी चर्चा में रहता है। तो नौ सितंबर 2015 को उन्होंने पटेल नवनिर्माण सेना का गठन किया। एक ऑर्गेनाइजेशन का एकमात्र उद्देश्य पाटीदार, कुर्मी और गुज्जर को ओबीसी में शामिल करना था, उन्हें सरकारी नौकरियों में लाभ दिलाना था। 18 अक्टूबर 2015 को भारत के राष्ट्रीय झंडे के अपमान में भी उनकी निंदा की गई और इसके लिए राजकोट में उन पर केस भी हुआ और उन पर भारत और साउथ अफ्रीका के मध्य होने वाले वनडे इंटरनेशनल में बाधा डालने की कोशिश का भी आरोप लगा था। और सूरत में उन पर गंभीर राजद्रोह का आरोप लगा, जिसमें जिसमें उन्होंने पुलिस वालों को मारने के लिए पाटीदारों को प्रेरित किया था। और आप सभी जानते हैं कि इस तरह के आंदोलन जब होते हैं तो उसमें आप देखिए कि इस तरह की घटनाएं भी होती रहती हैं, पुलिस से झड़प होना। 15 जुलाई 2016 को उन्हें जमानत मिलती है और अगले छः महीने के लिए राज्य से बाहर और अगले नौ महीने के लिए मेहसाना से बाहर रहने का आदेश दिया जाता है। वो कहते हैं ना लो, आप लोग की जिल जिला बदली हो गई है, यानी कि अपने ज़िले में नहीं जा सकते हैं, राज्य बदली हो गई है, ठीक है, यानी कि राज्य से बाहर रहना पड़ेगा। पाटीदार संघर्ष की अगर बात करें तो 1931 के कास्ट सेंसस के अनुसार राज्य में केवल 15% पटेल थे, लेकिन 1960 में इस कमेटी ने अपनी राजनीतिक और आर्थिक शक्तियां काफ़ी हद तक बढ़ाई। इस कारण इनका आरक्षण मांगना किसी को भी चकित कर देने वाला विषय था। और अभी भी आप देखिए गुजरात की राजनीति में पटेल समुदाय, पाटीदार समुदाय काफ़ी महत्व रखता है और इसीलिए आप देखिए सभी राजनेताओं की, सभी राजनीतिक पार्टियों की निगाहें किन पर रहती हैं? पटेल समुदाय पर, पाटीदार समुदाय पर रहती हैं। और एक बात और आप सभी जानते हैं कि हमारे जो प्रधानमंत्री साहब हैं, गृह मंत्री साहब हैं और बीजेपी खासकर, ये कभी नहीं चाहेगी कि गुजरात चुनाव वो हारें। और इसलिए आप देखिए कि हो सकता है कि इन पर भी ऐसा माना जा रहा है कि हार्दिक पटेल को अपने पास लेने के लिए हर पार्टी बेताब है। क्या है? हर पार्टी बेताब है। 1970 तक पाटीदार समुदाय का गुजरात में काफ़ी प्रभाव था। ये कांग्रेस को सपोर्ट करते थे, लेकिन बाद में बदलते समय के साथ कांग्रेस ने पटेलों को दरकिनार करते हुए क्षत्रिय, हरिजन, आदिवासी और मुस्लिम को मिलाकर खाम बनाई, जिसमें 1980 के दशक में गुजरात में शासन किया। 1980 से इक्यासी और पचासी में ही पटेल समुदाय ने एंट्री रिजर्वेशन मूवमेंट चलाया, जिसका टारगेट दलित और ओबीसी थे। कांग्रेस से निकलकर उन्होंने बीजेपी का समर्थन शुरू किया और 1990 के दशक में वो सबसे महत्वपूर्ण वोट बैंक बन गए और जिसके लिए बीजेपी ने 120 में से 40 तक सीटें उनको दे रखी थी। हार्दिक पटेल के आंदोलन के समय तक आनंदीबेन पटेल ही मुख्यमंत्री भी थी। और इतना ही नहीं, कुछ होते हुए भी इस आंदोलन के पीछे कारण शिक्षा के क्षेत्र में समाज का पिछड़ जाना भी था। गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री आनंदीबेन पटेल के पति आरएसएस नेता मफतलाल पटेल के अनुसार ये सच है कि लगभग सभी पाटीदारों की स्थिति अच्छी है। उनमें से बहुत से विदेशों में रह चले गए और उनमें से कई व्यवसायी भी हैं, लेकिन वास्तव में पाटीदार एक कृषि समुदाय है और हालांकि अब ऐसा नहीं है, लेकिन अब भी उनमें से कई अपने खेतों पर काम करते हैं। और शिक्षा के प्रति समर्पण इस बात से ही समझा जा सकता है कि पाटीदार लोन लेकर अपनी ज़मीन बेचकर भी अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। और धर्मराज जिले धर्मराज जिले में लगभग तीन हज़ार पाटीदार परिवार, जिसमें कुल संख्या आप देखें ग्यारह सौ तैंतीस है, ये सभी N I I एन आर आई हैं, जो कि Britain, United State, New Zealand, Canada और ऑस्ट्रेलियन में सेटल हैं। और इस तरह इस गांव में आप देखेंगे तेरह बैंक हैं जिनमें इन एन आई आर पटेलों के एक हज़ार करोड़ रुपए हैं, तो काफ़ी इनका योगदान भी है। लेकिन इतना पैसा और ज़मीन होते हुए भी इस समाज के संघर्ष का मुख्य कारण शिक्षा में उनको अन्य वर्गों के समान अधिकार नहीं मिल रहा है। और आरक्षण एक आप देखिए कि देखिए एक तरह से मापदंड होना चाहिए। अभी आप देखते हैं कि एक तरह से सामान्य जातियों में भी आप देखते हैं कि गरीब आपको देखने को मिलेगा, तो आर्थिक मापदंड भी इसका होना चाहिए, सामाजिक आर्थिक मापदंड भी होना चाहिए। और जिन्हें जिसे आरक्षण की ज़रूरत है उन्हें आरक्षण मिले, ऐसी कोई व्यवस्था होनी चाहिए। ओबीसी में आप देखते हैं क्रीमी लेयर की अवधारणा आई हुई है, तो ये भी अच्छी बात है। यानी कि जो क्रीम खा चुके हैं, क्रीमी लेयर का मतलब होता है कि आप तरह आप लोग दूध उबालते होंगे, क्रीम ऊपर आ जाता है, क्रीम को आप लोग हटा लेते हैं। तो जो मलाई खा चुके हैं, जिनकी स्थिति अच्छी हो चुकी है, उन्हें आरक्षण का लाभ ना मिले। 2015 में स्थायी नौकरियों के लिए राज्य सरकार की भर्ती अभियान को एक उत्प्रेरक के रूप में देखा गया, जिससे पाटीदार अनामत आंदोलन समिति को भारी समर्थन मिला। हालांकि राज्य सरकार ने जिला स्तर पर मेगा नौकरी मेले आयोजित किए और यह दिखाने के लिए डेटा भी जारी किया कि उसमें अब तक अपने रोजगार ब्यूरो के माध्यम से तेरह लाख को रोजगार दिया। लेकिन इन्होंने ओबीसी नेता अल्पेश ठाकुर दोनों ने इन आधिकारिक आंकड़ों को झूठा बताया और दावा किया कि गुजरात में करीब 50 से 60 लाख लोग बेरोजगार हैं। देश के अन्य आरक्षित वर्ग की तरह इस समाज के बच्चों का भी पढ़ाई में लगातार अच्छे प्रदर्शन के बावजूद उपयुक्त स्थान नहीं मिलना समाज में रोष का मुख्य कारण रहता है। और आप भी देखिए कि आपके नंबर अच्छे आए हुए हैं और दूसरे किसी जाति के नंबर कम आए हुए हैं बच्चे के, उसका सिलेक्शन हो जाता है तो आपके मन में भी गुस्सा आता है। और इस कारण ही संघर्ष की शुरुआत हुई और जो कि हिंसा में बदल गई। और इस दौरान हिंसक हार्दिक पटेल जैसे कई अन्य नेता, युवा नेता सामने आए और पाटीदार समाज की पाटीदार अनामत आंदोलन समिति कई कई छोटे बड़े शहरों में रैलियों का आयोजन किया गया और जिससे गुजरात की सरकार को गिराया जा सके। और इसी आंदोलन से हार्दिक पटेल ने पूरे देश का ध्यान पाटीदार संघर्ष की तरफ खींचा। और इसी आंदोलन से आप देखेंगे क्या हुआ कि दुनिया भर में चर्चा का विषय बने, भारत भर में लोग इन्हें जाने लगे। हार्दिक पटेल से कुछ विवाद भी जुड़े हैं। हार्दिक पटेल के नज़दीकी मित्रों चिराग पटेल और केतन पटेल ने उन पर पाटीदार समाज के फंड का गलत इस्तेमाल के आरोप लगाए थे और ये भी कहा था कि कांग्रेस प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट राहुल गांधी से सीक्रेट मीटिंग करते हैं। नवंबर 2017 में उनकी सेक्स टेप में ने रेडियो और उनके समर्थकों, मीडिया और उनके समर्थकों को चौंका दिया था। हालांकि पटेल ने यह दावा किया था कि ये बीजेपी का गंदा राजनीतिक खेल है, लेकिन इससे उनकी छवि काफ़ी धूमिल हो गई थी उस समय। और ये आप देखिए चुनाव के समय की बात हो रही है। 25 जुलाई 2018 को दंगे भड़काने और संपत्ति को क्षति पहुंचाने जैसे काम के लिए उन्हें और उनके दो साथियों को दोषी घोषित किया गया था और जिसमें तीनों पर पचास हजार का जुर्माना और दो वर्ष की जेल की सजा दी गई थी। हालांकि बहुत जल्द ही जेल से छूट गए थे।
तो हार्दिक पटेल की यही कहानी है और मुझे लगता है कि इस तरह के अगर युवा नेता उभर के आ रहे हैं तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा। और देश को भी युवाओं की ज़रूरत रहती है। आप लोग एंजॉय करते रहिए, जानते रहिए, और भी किसी के बारे में जानना हो तो आप लोग बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे, ठीक है।